Easy shiksha. आज हम बात करने वाले हैं CareerPlanning की। अच्छा करियर चाहिए तो ज़रूरी है प्लानिंग। तो हमारे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत सारे प्लानिंग के टिप्स मिलने वाले हैं। सभी सफलता के शिखर पर पहुंचना चाहते हैं। इसके लिए लोग देश विदेश के अच्छे कॉलेज से एजुकेशन हासिल करने के लिए लाखों रुपए खर्च देते हैं, लेकिन इसके बाद भी गलत CareerPlanning के कारण अपने गोल को अच्छित अचीव नहीं कर पाते। CareerPlanning एक ऐसे व्यक्तिस्थ व्यवस्थित प्रतिक्रिया है जिसके द्वारा कोई व्यक्ति अपने करियर गोल के लिए रास्ता बनाता है। पहले खुद को समझे। तो जानिए, CareerPlanning करने से पहले खुद को समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए अपने लिए कुछ समय निकालें और उन सभी कामों की सूची बनाएँ जो आप करना चाहते हैं। फिर उन चीज़ों की सूची बनाएँ जिन्हें आप नहीं करना चाहते हैं। इस तरह से आप खुद को समझकर अपने सही जुनून का अंदाज़ा आसानी से लगा सकते हैं। दूसरी बात करते हैं तो मौजूदा जॉब प्रोफाइल का आकलन करें, मतलब उसको एनालाइज करें। इसके बाद आपको अपना करियर गोल सेट करने के लिए ज़रूरी है। इसके लिए अपने मौजूदा जॉब प्रोफाइल का आकलन करें। जब अपने किसी फाइनेंशियल प्लानर के पास जाते हैं तो वो सबसे पहले आपको फाइनेंशियल गोल्स के बारे में जानना चाहता है। इसी आधार पर, इसी तर्ज पर आप अपने मौजूदा रोल और उसके भविष्य पर विचार कर सकते हैं। आपकी कंपनी ज़रूरी तिमाही या छमाही समीक्षा, that means quarterly और हाफ क्वार्टरली ईयरली रिव्यू करती होगी। आप अपने लिए चुनौतियों की जल्द समीक्षा करें। बढ़ते हैं हमारे तीसरे टॉपिक पे, लंबी अवधि के करियर प्लान कर उस पर फोकस करें। जिस संस्था में आप कार्य कर रहे हैं, अगर वहाँ आप अगले चार से पाँच साल में लीडरशिप रोल में आना चाहते हैं तो उस पर फोकस करें। एक बार उद्देश्य चुन लेने के बाद उस लक्ष्य तक पहुँचने के लिए क्या कुशलता होनी चाहिए इसकी पहचान करें, उसको जानें। आप ये जानने की कोशिश करें कि व्यक्ति इस समय उस पोजीशन पर है, उसका रिज्यूमे कैसा दिखता है, क्या उसमें ऐसी कोई कुशलता है जिससे आपको सीखना चाहिए। लंबी अवधि के लक्ष्य को पाने के लिए आपको कई फंक्शन में काम करना आना चाहिए। लंबी अवधि के लक्ष्य की ध्यान में रखते हुए आपके छोटे-छोटे लक्ष्य को ज़रूर पूरा करें, इससे आपको बेनिफिट होगा। बढ़ते हैं चौथे टाइम पे, सीखें और कुशलता बढ़ाएँ। अब कोरोना के बाद जिस तरीके से जॉब मार्केट में अस्थिर है, वर्क प्लेस की परिस्थितियाँ लगातार बदलती जा रही है, उस हिसाब से नई कुशलता सीखना CareerPlanning का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। करियर में जीवन भर आपको कुछ ना कुछ सीखना पड़ता ही है, या बोले अपनी ज़िंदगी में सीखना पड़ता है। ऑनलाइन एजुकेशन की मदद से आप ये काम बहुत ही आसानी से अपने नज़दीक में कर सकते हैं। अगर आप हफ्ते में पाँच से छः घंटे का समय निकालें, अपने काम के हिसाब से आधुनिक कुशलता सीख सके, तो आप अपनी जॉब जानने के जोखिम को बहुत आसानी से पीछे छोड़ सकते हैं। आसानी से नई चीज़ों की आपकी क्षमता को भी आपको जॉब मार्केट में बनाए रखने के लिए मददगार साबित होगी। तो आइए जानते हैं हमारे पांचवें और आखिरी टिप, सीखे हुए स्किल्स को कैसे यूज़ करेंगे। अब आपने सब कुछ सीख लिया है तो आप जब अपनी नई चीज़ें सीखते हैं तो उन्हें यूज़ करने के मौके तलाशिए। आप अपने संस्था की भावी प्रोजेक्ट में काम करने की संभावना तलाशें और उसमें अपने स्किल का प्रयोग करें। उदाहरण के लिए आज भी समय में डिजिटल अवरोध से हर कंपनी जूझ रही है। इससे निपटने के लिए टीम बना जा रही है। इस तरीके के प्रोजेक्ट पर काम करना बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है, क्योंकि कंपनी आपको इसमें हर संभव मदद। अगर आपको ये सारे टिप्स पसंद आए हो तो ज़रूर अपने लोगों के साथ शेयर करें ताकि वो भी ये सब आसानी से सीख सके। और ये पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना।